ये हम उरेब कपड़ा लेंगे, ये सीधा है, ये वाला जो कपड़ा है ये सीधा कपड़ा, ये उरेब है। तो इस प्रकार से हम देख के हम दो निशान लगा लेंगे और इन दोनों निशानों को मिलाते हुए एक लाइन खींच लेंगे। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगी piping लगाना, ब्लाउज़ में हम piping kaise lagaye बिल्कुल सफाई से एकदम परफेक्ट तरीके से। तो वीडियो को एंड तक देखें और piping लगाना सीखें। तो अब एक इंच और दो पॉइंट, एक इंच दो पॉइंट की हम चौड़ाई लेंगे। तो ये जो लाइन है इससे हम एक इंच दो पॉइंट पे निशान लगा देंगे। फिर यहाँ पे भी एक इंच दो पॉइंट पे निशान लगा देंगे। यहाँ भी वन पॉइंट टू पे निशान लगा देंगे। अब इन सब निशान को आपस में मिला देंगे। तो ये जो तिरछा कपड़ा है इसे हम उरेब कपड़ा बोलते हैं और ureb piping, ureb piping लगाना चाहिए ताकि इससे हमारी piping की सफाई सही से आती है। वैसे हम सीधे कपड़े की भी लगा सकते हैं, पर मैं उरेब से आपको सिखा रही हूँ इस वीडियो में कि उरेब से किस प्रकार हम piping लगाएं जिससे हमारी piping एकदम परफेक्ट लगे। तो ये मैंने एक टुकड़ा काट लिया है। अब इसी को रख के हम और भी काट लेंगे। हमें जितना लंबा चाहिए हम उस हिसाब से इन टुकड़ों को फिर आपस में जोड़ लेंगे, हमें कितनी लंबाई चाहिए। तो इस प्रकार से मैं तीन चार टुकड़े काट लूँगी। तो ये हमारे कट हो चुके हैं। अब हम इनको आपस में जोड़ेंगे। तो ये जो तिरछा वाला भाग है और इसका भी जो तिरछा वाला भाग है, इन दोनों कोनों को हमें, इसका भी तिरछा वाला भाग है, ये दोनों अभी एक साइड दिख रहे हैं, तो इसको हम इसके ऊपर पलटी कर देंगे। ये इन दोनों को हमें अपोजिट साइड रखना है, इसका कोना इधर और उसका कोना उधर थोड़ा सा निकाल के रखना है। ये देखिए वो नीचे वाले का कोना उधर निकला हुआ है। और ये जो ऊपर वाली पट्टी है इसको हम उल्टा रखेंगे और नीचे वाली सीधी पट्टी है उसके ऊपर हम इसको उल्टा रखेंगे। फिर हम सिलाई लगा देंगे तिरछी। इसके ऊपर एक और प्रेस मशीन लगा देंगे। तो उरेब की जो पट्टियाँ रहती हैं उन्हें हम इस प्रकार जोड़ेंगे। तो ये मैंने बहुत सारी पट्टियाँ जोड़ ली है जितनी लंबाई मुझे चाहिए गले के लिए।
ये सभी को मैंने आपस में जोड़ लिया। अब हम piping लगाना स्टार्ट करेंगे। तो ये जो ब्लाउज़ है इसको हम सीधा रखेंगे। ये सीधा वाला भाग है ऊपर, इसके ऊपर हम piping वाली जो पट्टियाँ ली हैं हमने उनको उल्टा रखेंगे। और ये जो पट्टी का थोड़ा सा भाग बाहर की साइड निकालते हुए हम नीचे की साइड मोड़ के लेंगे। ये बाहर की साइड निकाला और इसको नीचे की साइड फोल्ड कर दिया। अब हम इसमें मशीन लगाएंगे। मशीन नॉर्मल जो सिलाई करते टाइम हम जिस प्रकार लगाते हैं, थोड़ा मार्जिन छोड़ के वैसे ही लगानी है। इस प्रकार हम इस पट्टी को पूरी को इस पर अटैच कर देंगे। कपड़े को कहीं से भी आपको खींचना नहीं है, बिल्कुल बराबर करते हुए हमें सिलाई लगाना है दोनों को। ये हमारा पीछे का एक गोल गला आ गया है, तो हमें यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। जिस प्रकार हम ऊपर से सिलते आ रहे हैं उसी प्रकार इसको रख के और सिलना है। जहाँ पे गोलाई है वहाँ पे हमें सिलाई गोलाई से लेना है, बस इतना ध्यान रखना है। ये ब्लाउज़ गोल गले का है, इसमें piping लगाना बता रही हूँ। अगली वीडियो में मैं आपको चौकोर गले में piping लगाना भी सिखाऊंगी। तो हमें गोल गले में कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ गोलाई को अच्छे से लेना है। बाकी कपड़ा दोनों बराबर ही रखने हैं। ये हमारी piping लगने वाली है। सिलाई में सबसे टफ पार्ट होता है ये piping लगाना। अगर आप बिगिनर्स हैं या नए नए सिलाई सीख रहे हैं तो आप इस प्रकार ट्राई करें, दो तीन बार ट्राई करें, अपने आप सफाई आने लग जाएगी। और इसमें हमें किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी उरेब piping में। अब ये जो एक्स्ट्रा पट्टी ज़्यादा निकली हुई है बाहर, इसको थोड़ा सा बाहर निकाल के बाकी कट कर देंगे और इसको नीचे के साइड इसको भी उसी प्रकार फोल्ड कर देंगे। ये इसको भी नीचे साइड फोल्ड करके सिलाई को बाहर निकाल देंगे।
अब हमें नाखून की सहायता से इस सिलाई को थोड़ा सा प्रेस करते हुए अंगूठा फेर देंगे पूरे पे, ताकि हमारी फिनिशिंग सही से आए। ये स्टेप ज़रूरी है करना। अब ये हमारी पट्टी अटैच हो चुकी है इसमें। अब ये जो पट्टी है इसको हमें थोड़ा सा फोल्ड करना है। ये हम अब उल्टा भाग लेंगे, उल्टी साइड से, अब ऊपर साइड से नहीं लेंगे हम, सीधे साइड से ब्लाउज़ को उल्टा कर लेंगे। और ये जो पट्टी है इसको हमें हाफ फोल्ड करना है। जहाँ हमने सिलाई लगाई है वहाँ तक इसको रख के हमें हाफ फोल्ड कर लेना है और बिल्कुल उधर कोने पे मशीन डालना है। अंदर, अंदर मशीन नहीं डालना है या फिर इधर मशीन नहीं डालना है। वो जो हाथ का राइट साइड दिख रहा है उस साइड हमें कोने पे मशीन डालना है। ये हमारी गोलाई आ गई है। यहाँ पर भी हमें उसी प्रकार से सिलाई डालना है, कुछ चेंज नहीं होगा यहाँ पर, कोई स्पेशल स्टेप नहीं है इसके लिए, सीधे ही सिलाई लगाते जाना है हमको। ये सिलाई लग गई है। अब हमारी लास्ट स्टेप बची है पाइपिंग लगाने की, फाइनल स्टेप। तो अब, अब इसको हम सीधे साइड से लगाएंगे। तो ये जो पट्टी बची है हमारी, इसको हाफ फोल्ड करना है वापस से अंदर, और ये जो ऊपर जहाँ पे मशीन आ रही है हमारी, उसके ऊपर हमें मशीन डालते चलना है। हम ये ध्यान रखेंगे कि हमारी जो मशीन दिख रही है ऊपर साइड, उसमें हमें सुई को डालते हुए चलना है, तो हमारी पाइपिंग बिल्कुल फिनिशिंग से ही आएगी एक जैसी। और कपड़ा हम जब मोड़ें अंदर साइड फोल्ड करें तो कहीं से ज़्यादा कम नहीं करें, एक जैसा ही फोल्ड करते हुए चलें, तो हमारी पाइपिंग पूरी एक जैसी ही बनेगी, कहीं से चौड़ी या मोटी पतली नहीं बनेगी।
गोलाई में हमें सिलाई को गोलाई से लेना है थोड़ा, बस गोलाई का पे हमें यही ध्यान रखना है। ये हमारी गोलाई है, यहाँ पे हमें गोलाई का बहुत ध्यान रखना है, मशीन सही से लेना है। पट्टी को हम अंदर साइड फोल्ड करते हुए चल रहे हैं, पूरी फोल्ड नहीं करना है। हमें पाइपिंग कितनी पतली है कितनी चौड़ी रखनी है उस हिसाब से फोल्ड करके हमें सिलाई लगाना है। तो हमारी पाइपिंग एकदम परफेक्ट तरीके से लगकर तैयार हो जाएगी। तो इसी तरह से सिलाई सीखने के लिए, और यदि आप बिगिनर से सिलाई सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियोस को देखें, लाइक करें, शेयर करें। इसी तरह सिलाई में मैं आपकी हेल्प करती रहूँगी। धन्यवाद।